Welcome to SSS defence academy friends. आज के इस वीडियो सेशंस में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं दो देशों के बीच जो महत्वपूर्ण सीमा लाइन है उन सभी सीमा रेखाओं को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर आप सभी जितने भी Sima Rekha देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये सारे के सारे previous क्वेश्चंस में आ गया है, इसलिए सभी क्वेश्चंस को यहाँ पर इंक्लूड किया हूँ। लगभग उन्नीस सौ संतानवे से लेकर 2020 तक जितने भी ये रेखाएं से क्वेश्चंस बने हैं सीमा रेखा से, उन सभी का कलेक्शंस लेकर आया हूँ। और साथ में मैंने राष्ट्रीय फूल जो लगभग कई बार previous एग्जामों में, चाहे वो एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, चाहे उसके बाद railway का एग्जाम हो, डिफेंस का हो, चाहे पैरामिलिट्री फोर्सेज, सारे में पूछा ही पूछा गया है। और उसके साथ साथ राष्ट्रीय पशु, जितने भी महत्वपूर्ण देश के राष्ट्रीय पशु हैं जो इस previous एग्जाम में क्वेश्चन बना है, उन सभी का कलेक्शंस लेकर आया हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि सारे को सारे जितने भी क्वेश्चंस यहाँ हैं, राष्ट्रीय पुष्प हो गया, राष्ट्रीय फूल हो गया, चाहे Sima Rekha हो गया, सबको हम लोग ट्रिक वे, और ऐसा ट्रिक जो फनी वे में हम लोग याद करेंगे, फनी स्टोरी बनाकर ट्रिक बनाएंगे और याद करेंगे कि ताकि आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहिए सभी क्वेश्चन। ऐसा नहीं है कि मैं आया ऐसे बोल दिया कि रेड क्लिफ रेखा भारत पाकिस्तान, मैकमोहन रेखा भारत चीन, ऐसा नहीं। सारे को हम लोग फनी वे में स्टोरी के माध्यम से याद कर लेंगे, आपको पता ही नहीं चलेगा कि हमें सब याद हो गया, सारा याद हो जाएगा। वीडियो को एंड तक देखिएगा। और इसका पीडीएफ में एंड होने के बाद, सेशन सेंड होने के बाद अपने Telegram channel SSS defence academy पर अपलोड कर देता हूं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आप जाइएगा, वहां ज्वाइन होकर सारे पीडीएफ को फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कीजिएगा। इसके पहले मैंने स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस बनाया हूँ, शास्त्रीय नृत्य, Lok nrit से सभी क्वेश्चंस बनाया हूँ। तो जो नए कैंडिडेट है चैनल से जुड़ जाइए, क्योंकि फ्रेंड्स वहाँ पर बहुत सारा प्लेलिस्ट बना दिया गया है स्टैटिक GK का, जो आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी बेनिफिट्स होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देरी न करते हुए सबसे पहले देखते हैं फर्स्ट फर्स्ट है मैकमोहन लाइन। मैकमोहन लाइन किन दो देशों के बीच है? तो भारत और चीन के बीच है। कैसे याद करेंगे? तो देखिए मैक में क्या है, दो है। मैक नाम के एक लड़का है और एक मोहन नाम के लड़का है। मोहन नाम का लड़का भारत का है, मैक नाम का लड़का चीन का है। तो आप कैसे कहेंगे कि कैसे कह दिया भाई, कैसे कह दिया कि मैक है? तो देखिए मैक में ऐसे सोचिएगा, म का मैक मतलब दो अक्षर है और मोहन में तीन अक्षर है। तो भारत वाला तीन है, यानी मोहन है भारत का, और मैक जो है चीन का लड़का है। और मैक में और मोहन में हरदम लड़ाई होता था, हरदम लड़ाई होता था। तो इसलिए क्या किया भाई, लोगों ने कहा भाई इनके बीच भाई लाइन बनाओ, सीमा रेखा बनाओ, ताकि वो जो मैकवार है वो उस पार रहे और मोहन मोहन जो रहे ये इस पार रहे, ताकि लड़ाई ना हो। इसलिए भारत और चीन के बीच मैकमोहन लाइन बना दिया गया। ये कई बार डिफेंस और पैरा पैरामिलिट्री फोर्सेज में पूछा गया क्वेश्चन है। सेकंड देखिए रेड क्लिफ रेखा, ये तो इतना आसान है कि आप लोग चुटकी में याद कर लेंगे। कैसे? देखिए ये भारत और पाकिस्तान के बीच है, आप देखिए कैसे याद है। रेड मतलब क्या होता है, लाल, और खून कैसा रहता है, लाल। तो आप सभी जानते हैं भारत और पाकिस्तान के बीच क्या होता है, हरदम खून खराबा होता रहता है, मार धाड़, हरदम आतंकवादी, पाकिस्तान वाला सब चोटा है, भेज देता है उधर आतंकवादी। पर फौज से लड़ाई करवाओ, लड़ाई करना है तो सामने सामने करो, आतंकवादी बनाता है।
ये सब चोर है। तो देखो क्या है बताइए, रेड क्लिफ रेखा किसके है? भारत और पाकिस्तान के मध्य है। अब देखिए थर्ड डुरंड लाइन। अब देखिए ये तो और इजी है, कैसे है इजी अब बता रहे हैं। देखिए ड है शुरू में, डुरंड में ड है और ये इसके लास्ट में भी ड है, ड अक्षर है ना। और देखिए पाकिस्तान में स्थान है और अफगानिस्तान में भी तान है, तो डुरंड लाइन किसके बीच मध्य है, कौन देश के? पाकिस्तान और अफगानिस्तान। तो इसी तरह याद हो जाएगा भाई। आप लोग थोड़ा स्टोरी बनाइए कि डुरंड लाइन किसके बीच होगा, तो आपको एग्जाम में चार ऑप्शन दिखाई देगा ना, तो आप सोचिए कि डुरंड में भी फर्स्ट अक्षर ड था, लास्ट अक्षर भी ड था, और पाकिस्तान में भी लास्ट में तान था, स्थान था, और अफगानिस्तान में भी तान था। तो ये आंसर होगा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच डुरंड लाइन है। तो आई होप कि याद हो गया होगा। और देखिएगा एग्जाम में बैठेंगे ना, चार ऑप्शन दिखाई देगा आपको, फट से क्लिक करेंगे पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मध्य क्या है, डुरंड लाइन है। अब अब देखिए फोर्थ नंबर हिंडनबर्ग रेखा। ये जो हिंडनबर्ग रेखा है किन दो देशों के बीच है? तो जर्मनी और पोलैंड के बीच है। अब कैसे याद करेंगे? तो देखिए हिडन में क्या होता है, हिडन मतलब छिपा हुआ। तो जो जर्मनी था ये क्या था कि बहुत ज़्यादा पैसा क्या किया था, जमीन के अंदर हिडन कर दिया था, लुका दिया था, इस तरह जर्मनी था। तो पोलैंड वाला को मालूम चला, कहा हमारा नाम ही पोलैंड है, ये लैंड में मनी जो है, पैसा लैंड में, भूमि में चोरा कर रखा है, हम तो आज खोदेंगे ही खोदेंगे और सारा निकाल देंगे। तो जर्मनी का बेचारा सारा पैसा पोलैंड वाला ने गया और सब निकाल दिया। तो क्या हुआ कि जर्मनी और पोलैंड के बीच में मारधाड़ हुआ भाई। तब तब वहाँ के लोगों ने कहा कि चलो हिंडनबर्ग रेखा बना देते हैं, ये दोनों अपना अपना अलग अलग रहे। तो जर्मनी क्या था, मनी पैसा हिडन करके रखा था, पोलैंड वाला आया, हिडन कहाँ किया था पैसा को, जमीन के अंदर। तो पोलैंड वाला ने लैंड कोड़ने वाला होता है, तो लैंड लैंड को कोड़ दिया और मनी निकाल दिया, सबको दिखा दिया। तो इसके बीच भी इनको बीच ताना तानी हो गया, इसलिए हिंडनबर्ग रेखा बन गया। अब देखिए ये इस तरह आपको स्टोरी बनाना है। देखिए मैं आपको जिस तरह रिलेट करके बना रहा हूँ स्टोरी, आपको खुद इस तरह बहुत सारा आप बना सकते हैं। फाइव देखिए अड़तीसवीं समानांतर रेखा, ये किन दो देशों के बीच है? तो ये उत्तरी कोरिया और दक्षिणी कोरिया के मध्य है। कैसे है? तो देखिए तीन जो दिखाई दे रहा है ना, ये ऊ के जैसा दिखाई दे रहा है। आप सोचिएगा जैसे ही आपके दिमाग में ऊ, तीन जो ऊ के जैसा दिखाई देगा तो चार ऑप्शन दिखाएगा, उसमें एक उत्तरी कोरिया दिखाएगा। उत्तरी कोरिया तीन जैसा दिखाई दे रहा है, शुरू जो अक्षर ऊ, तो आप सोचिएगा कि उत्तरी कोरिया, तो उसके साथ रिलेट कर लीजिएगा उत्तरी कोरिया दक्षिणी कोरिया अड़तीसवीं समानांतर रेखा के मध्य है, याद हो गया आपको। और आप देखिए सिक्स चौबीसवीं अक्षांश रेखा। और भाई चौबीसवीं अक्षांश रेखा क्यों बनाना पड़ा? तो ये भारत और पाकिस्तान के बीच रेखा है चौबीसवीं अक्षांश रेखा। देखिए भारत का जो अशोक चक्र है उसमें चौबीस तिलिया है, है ना। तो देखिए चौबीस तिलिया है तो पाकिस्तान वाला कहता है ना भाई ये चौबीस तिलिया मतलब गड़बड़ है इसका, हम एक भी तिली नहीं रखने दें, ऐसा सोच लीजिए। तो ये भारत वाला कहता है तुम हमारे मतलब चक्र के बारे में कुछ मत बोलो, खूब लड़ाई झगड़ा हो गया। तो चौबीस चौबीस सोचिएगा कि भारत का जो थी था अशोक चक्र था उसमें तिली था, उसके लिए लड़ाई हो गया था भारत पाकिस्तान के बीच। ये मतलब हरदम भारत के अपोजिट पाकिस्तान वाला आता है। अब देखिए सेवेंथ उनचासवीं समानांतर रेखा, उनचासवीं समानांतर रेखा कैसे याद करेंगे? तो आप लोग सबसे पहले फोर को, ये देखिए अमेरिका में चार अक्षर समझ लीजिएगा, कितना चार अक्षर है, अ म र अ क, इस तरह जोड़ देख लीजिएगा। तो चार अक्षर है तो अमेरिका देख लीजिए, और नौ से कनाडा, नाडा में नौ आ रहा है ना, कनाडा में नौ नौ के मात्रा जैसे नौ के साउंड आ रहा है, तो इस तरह उनचासवीं समानांतर रेखा को अमेरिका और कनाडा के मध्य वहाँ पर स्टोरी बना लीजिएगा, अमेरिका और कनाडा के मध्य उनचासवीं समानांतर रेखा है। अब देखिए एट नंबर सात सत्रहवीं समानांतर रेखा, इसको कैसे याद करेंगे? तो देखिए आप सोचिए जिसको फर्स्ट रैंक मिलता है मतलब वो सारा उत्तर दिया होता है। फर्स्ट रैंक किसको मिलता है परीक्षा में? मतलब जो सारे क्वेश्चंस का आंसर उत्तर मतलब सटीक दिया होता है। तो देखिए क्या हुआ, एक गुरु जी थे, वो बोले कि जो फर्स्ट आया है उसको उत्तरी वियतनाम भेजेंगे क्योंकि वो सारा उत्तर दिया है, और जो सात नंबर पर आया है, जो फेल हुआ है, उसको दक्षिणी वियतनाम भेजेंगे। वियतनाम भेजेंगे लेकिन उत्तरी वियतनाम फर्स्ट वाले के भेजेंगे, और जो फेल हुआ है सात नंबर पर आया है उसको दक्षिणी वियतनाम पर भेज देंगे, वियतनाम भेजेंगे। तो इस तरह रिलेट करके याद कर लीजिएगा। नाइन देखिए मैगी नोट, मैगी नोट सम, ये जो समानांतर रेखा है किसके बीच है? तो देखिए ये जो है जर्मनी और फ्रांस के बीच है। कैसे याद करेंगे? एक माँ है जो अपने लड़का को मनी देती है, ठीक है, एक माँ जो है अपने लड़का को मैगी खरीदने के लिए मनी देती है, तो लड़का जाता है मनी लेता है माँ से और मैगी खरीद के लाता है और माँ बनाती है, तो उसे फंसा फंसा के, आप सही है, मैगी फंसा कर वो कांटा वाला से फंसा फंसा कर मैगी खाता है। तो मनी दी माँ ने और फंसा फंसा कर लड़का ने खाया मैगी को। तो जर्मनी से मनी और फ्रांस से मैगी को फंसा कर खाना, तो इस तरह रिलेट करके आप याद कर सकते हैं। अब चलिए इंपॉर्टेंट जो देश है वहाँ का राष्ट्रीय फूल क्या है सभी देखते हैं, ये सभी previous क्वेश्चन में पूछा गया। देखिए फ्रेंड्स इसको ट्रिक से याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको आप चार से पाँच बार रिपीट कर देंगे ना तो खुद याद हो जाता है। तो चलिए देखिए सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया का यहाँ का राष्ट्रीय फूल क्या है? तो बैतल है। क्या है? बैतल है। फ्रांस का क्या है? तो लिली है। क्या है? फ्रांस का लिली है। इस तरह याद कीजिएगा कि फ्रांस में दो अक्षर है और लिली में भी दो अक्षर है, इस तरह याद कर लीजिएगा। आयरलैंड, आयरलैंड का क्या है? तो आयरलैंड में सो, सोम रॉक, आयरलैंड का क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय फूल सोम रॉक है। फोर्थ देखिए मैक्सिको, मैक्सिको का क्या है? डहालिया है। क्या है? डहालिया है, ये यहाँ का राष्ट्रीय फूल। अब देखिए कनाडा, कनाडा का क्या है जी? सफ़ेद लिली है। फ्रांस का लिली और कनाडा का सफ़ेद लिली है राष्ट्रीय फूल। अब देखिए जर्मनी, जर्मनी का क्या है? कॉर्न फ्लावर, कॉर्न फ्लावर क्या है जर्मनी का। देखिए इसको कैसे याद करेंगे? देखिए जर्मनी में आधा रा इस तरह ऊपर वाला रा है ना इस तरफ, तो कॉर्न में भी ऊपर वाला रा है, तो इस तरह रिलेट कर लीजिएगा। और भारत का आप जानते ही हैं, भारत का कमल है राष्ट्रीय फूल। यूनाइटेड किंगडम और अमेरिका, इसका दोनों का गुलाब का फूल है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए Tenth ninth number Japan, Japan का है चेरी ब्लॉसम जो है यहाँ का राष्ट्रीय फूल, ये फूल है। अब देखिए स्पेन, कार्नेशंस जो है ना, कार्नेशंस, तो ये स्पेन का राष्ट्रीय फूल है। रूस का है सूरजमुखी, रूस का क्या है? सूरजमुखी। अब रूस को सूर्य की तरह देखिएगा कि सूर्य में दो अक्षर है और इसमें भी दो अक्षर है, तो सूरजमुखी को देख लीजिएगा यहाँ पे। पाकिस्तान, पाकिस्तान का राष्ट्रीय फूल क्या है? तो चमेली है। इस तरह याद कर लीजिएगा। अब देखिए राष्ट्रीय पशु, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सभी previous क्वेश्चन है। देखिए ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया आप सभी देखे होंगे, जो भी क्रिकेट के हैं, मतलब क्रिकेट, क्रिकेट प्रेमी हैं वो देखे होंगे कि जो ऑस्ट्रेलियन प्लेयर होते हैं उस उनके जो इस तरह सिंबल बनाया होता है कंगारू का, तो देखिएगा तो वहाँ पर उस जो उनका जर्सी होता है वो कंगारू का उसका सिंबल रहता है ऑस्ट्रेलिया वाले लोग का। भारत और बांग्लादेश पर देखिएगा, ये तो भारत और बांग्लादेश के जो राष्ट्रीय पशु है ये बाघ है। क्या है? बाघ है। न्यूजीलैंड का है क्या है? कीवी है। न्यूजीलैंड को कीवी कैसे याद करेंगे? न्यूज किस पे आता है? टीवी पे आता है। टीवी को कीवी समझिएगा, कीवी, कीवी को टीवी समझिएगा इस तरह। तो इस तरह रिलेट करके न्यूजीलैंड को कीवी समझ लीजिएगा। वैसे चार पांच बार पढ़ेंगे ना तो खुद याद हो जाता है ऐसे। कनाडा, कनाडा का क्या है जी? गं, गंजा ईगल है, ये कनाडा का ये राष्ट्रीय पशु। अब चलिए जापान, जापान का क्या है जी? आइबिस है। जापान का क्या है? आइबिस है यहाँ का राष्ट्रीय पशु। अमेरिका का क्या है? तो गंजा ईगल है वहाँ का भी राष्ट्रीय पशु। नीदरलैंड का क्या है भाई? अब इसको कैसे याद करेंगे? नीदरलैंड मतलब जो नीडर होता है वो शेर के सामने भी नहीं, मतलब वहाँ पे शेर को देखकर भी नहीं डरता है, तो नीडर लोग ही ना नहीं, नहीं देखकर डरेंगे, तो शेर हो जाएगा नीदरलैंड का। अब देखिए चीन का, देखिए चीन का दो है राष्ट्रीय पशु, पांडा भी है ड्रैगन भी है। कभी कभी ऑप्शन से पांडा रहता है, कभी ड्रैगन भी रहता है, देख लीजिएगा दोनों में से जो भी आए ऑप्शन पे वो मार दीजिएगा। नहीं देखिए नेपाल, नेपाल का देखिएगा, नेपाल का काफ़ी फेमस है, वहाँ पे गाय को वहाँ पर पूजा बहुत ज़्यादा किया जाता है। वैसे भारत में भी बहुत सारा पूजा पाठ गाय को किया जाता है, भारत को भी यहाँ पर बनाना चाहिए राष्ट्रीय पशु, लेकिन अब देखिए हमारी सरकार जो है, हमारा संविधान क्या कहता है उसके अकॉर्डिंग सब देखना है। नेपाल का वहाँ पर क्या है? गाय है। स्पेन का क्या है? बैल है। कैसे याद करेंगे? स्पेन मतलब क्या होता है? पेन मतलब दर्द होना, और बैल मारता है तो दर्द होता है, तो इसलिए स्पेन को रिलेट कर लीजिएगा बैल से। अब देखिए इलेवेंथ पाकिस्तान, पाकिस्तान का मारखोर है, मतलब बकरी के प्रजाति है। अब इसको भारत से हम अपोजिट लगाते हैं, भारत और पाकिस्तान एक दूसरे का अपोजिट है, तो बाघ बकरी वाला खेल देखे होंगे आप सभी गांव में, तो बाघ भारत है, पाकिस्तान का है बकरी है, बकरी को मारखोर उस तरफ बोलते हैं, बकर की, बकरी की प्रजाति को मारखोर, मार के खा जाओ, बकरी को नहीं खाते हैं।
ट्वेल्व देखो यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड किंगडम का क्या है? रॉबिन रेड ब्रेस्ट जो है यूनाइटेड किंगडम का वहाँ का राष्ट्रीय पशु है। ग्रेट ब्रिटेन देखिए शेर देखिए कितना है, एक नीदरलैंड का है, Great Britain, Norway, Singapore, Sri Lanka, इन सब का क्या है? शेर है राष्ट्रीय पशु, याद रखिएगा। Singapore, Sri Lanka, Norway, Great Britain और उसके बाद नीदरलैंड। तो इस तरह आप लोग याद कर लीजिएगा। तो आई होप कि आप सभी को मतलब ये सेशंस काफ़ी अच्छा लगा होगा और आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टैटिक GK के टॉपिक्स को लेकर आऊँगा। तो तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद।